प्रिया, तुम्हारी फर्स नाइट कहां हुई थी? कार में? क्योंकि आजकर लड़कियों को कार में सेक्स करना बहुत पसंद है मैंने एक आर्टिकल में पढ़ा था मझे जानना है कि कार्टिक का है? कार्टिक नहीं है तो अब ऐसी बाते करें अच्छा, यह बताओ हम सेक्स कहां करेंगे? कार में चलेगा? नो, नो येस, अभी सुबह होने में तीन घंते हैं I want to sleep with you मैं तुमारे साथ सोना चाता हूँ प्रिया, कार्टिक के लाश भी नहीं देख पाओगी बहुत देर हो गई अभी तक हाल में ही है चलो उपर चलते हैं कार्टिक चाहिए कि नहीं हुआ है हुआ हुआ झाrit झाड़ प्रिया बदन में वहुत दर्द हो रहा है ज़रा दबा दोगी कार्तिक चाहिए या नहीं पती मारता है और पत्नी सहलाती है ये कॉंबिनेशन भी अच्छा है ऐखर प्रिया तबाई तया है आशाई मेंगिने पत्नी था है पुरिया यह बचपा हो छोड़ दो कम उन्हें देदो पिर बास पटारा नहीं तो शूट कर दूँगी जन्हें यू कांट यह मेड इन जर्मन है ए टेमें पिस्टल तुम शूट नहीं कर सकते चली बढ़ तुमने पाट यह साथ कियार की मैं कह रहा हूं यह मुझे दे दे समझती क्या है अपने आपको देख मेरे अंदर तुझे पाने की इच्छा बढ़ती ही जा रही है मैं तुम्हें पाने के लिए कुछ भी का सकता हूं I can do anything can't you understand I love you आखें बन करके मुझे कांदिक समझकर मेरे साथ सुनने में क्या दिखता तुम्हें प्रिया तुम्हारे पैर पर यह कैसा निशान है मैं कुछ पूछ रहा हूं प्लीज मुझे छोड़ दो मुझे बताओगे कार्टे का है यह बताओ चोट कैसे लगी बच्पन में मैं सीड़ियों से गिर गई थी उसी का निशान है कि अचल अचल तुम्हें बताओगे का निशान है सर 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 गेट पे ताला है सर वो मेरा घर है सर तो इक हारती कहना सर पुलिस वाले ने मुझे पर हमला किया था सर मैं दो दिन के बादा हूं सर मेरे घर सर पे ताला लगा है सर मेरी वाइफ का मुझे पता नहीं सर यह क्या नहीं कहानी संदा रहा है उटी से एक मासुम लड़की को लाकर शादी के नाम पर उसके साथ बलतकार करके जान से मारकर गायब हो गया और आकर कहानी सुना रहा है तेरी तो कर रहा है मिलना है मिलना है जब तक जिंदा थी तब तक उससे मिला नहीं अब मरने के बाद उससे मिलना चाहता है अब तो वो चिता में जलकर राग भी हो गई है एक उस्टेबल आटो बुलाओ जल्दी बुलाओ अटो को इसे ले जाने से पहले आपको खबर दे दो चल कमी जुतार पे उदार कर दो है जन्यτιकर आपको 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 हुआ यहां कि आड़ेे! कि आड़े! अगरा! कि आड़े! रुद कि आड़े! करते चलब! कर दो! मैं तेरी मॉठू तेने मार्दिया, मेरी प्रियाक। प्रियाक। गॉर्णारा! प्रियाक। मेरी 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 प्रिया को जान से माड़ा ला मेरी जिंदगी में बहुत चाला गया यह सब मेरे और प्रिया के साथ क्यों हाँ पता नहीं मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं कभी खोन करूंगा मेरी प्रिया के बिना मुझे जीना पसंद नहीं था मैंने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया मुझे से बहुत सारे सवाल पूछे गड़े पुलिस टेशन बदलते रहे कोट बदलते रहे पर मेरे मन में बस एक ही ख्याल था मुझे मरना है अपनी प्रिया के पास जाना है मैं जिन्दा नहीं रहना जाता मोजरिम का नाम है कार्तिक नंबर 23, छटी एवेन्यू 23 वी गली, कृष्णा नगर तुम्हें अपनी सभाई में कुछ कहना है मुझे मौत की सजा नहीं मिली छे साल की जील होई ले जावसे जील में भी मैं हमेशा अपनी प्रिया को ही याद करता है था और जल और उन छे सालों में मैंने कई बार खुद को शीकरने की कोशिश के मेरे दमाद बहुत अच्छे थे सब लोग उन्हें बहुत ब्यार करते थे उनका कोई दुश्मन नहीं था मेरी बेटी मेरा नाती उसके साथ सब यहीं मौजूद थे सर वो कैसे आया और कैसे बार कर चला गया मुझे समझ में नहीं आ रहा है सर कैसे मरा पता नहीं चल रहा है सर महिने का एक लाग रुपे कमाने वाला कंप्यूटर इंजिनियर था उसकी किसी से दुश्मनी नहीं थी वो बहुत शान स्वभाव का था सर वाट एल्स ना तो चाकू मारा ना ही गला था पाया और ना ही मार पीट की और चान से मार दिया कौन है खोली कहीं से तो शुरुआत करनी पड़ेगी गौरी इसका क्या मतलब निकाला जाए सर कुछ लोग तो ऐसे भी लिखते हैं नियूमरोलोजी मैंने उस महिला से पूछा था सर उसने ये बताया कि उसके जान पैचान में कौरी नाम की कोई भी महिला नहीं है सर फ्रेंड सर कर आफिस के कलीक्स सबसे अच्छी तरह पूछाच कीजिए ये सर ये सर आई डू सर थैंक यू बोलो शुवा एनी प्रोग्रिस अभी तक दोस्तों से दूद वाले सब जी वाले सबको मिलाकर 117 लोगों से पूछ चाच कर चुके हैं लेकिन कोई सुराग नहीं मिला एक्सपेक्टिंग एनी क्लीव सर सर आपने जैसा कहा था मैंने उसके फ्रेंड्स, कॉलेक्स, रिष्टेदार सबसे पूछ लिया लेकिन कोई भी गोरी नाम के महिला नहीं है सर लेकिन एक खास बात है अगर ये कवर हमें दो दिन पहले मिल गया होता तो हम इस मर्डर को रोक सकते थे क्या क्या रहा वो बदमाश क्रिमिनल अपने शिकार का पोटो इसमें भेजा है सर शिट पोस्टल स्ट्राइक होने के कारण ये कवर हमें आज ही मिला है सर मैंने भी इससे आज ही देखा है जो लोग जीने के योग्या नहीं है इसका मतलब क्या हुआ बहु अचन बहु अचन में लिखा है मतलब अभी उसे और भी खुन करने है यही मतलब है ने इसका एक्जेक्ली सर मिस्टर विनर ये सर ये फोटो वाली बात मीडिया में लीक नहीं होनी चाहिए उसने हमारे डेपार्टमेंट को हत्या के तरीकी के बारे में पहले ही बता दिया फोटो के पीछे अइस पश्ट सा कुछ लेखा हुआ है जिससे कुछ पता नहीं चल रहा है इस खून के पीछे मोटेव कुछ नहीं है नो मोटेव अगेन उसका एटिटूट देखने से लगता है कि वो किसी मानसिक बीमारी से पीडित है मेभी सर एंड मिस्टर श्रिवा जी सर हमें मनोच सकी सला लेनी होगे यस सर आपकी बातों से मुझे याद आ रहा है कि कुछ दिनों पहले इसकेंड डिवे के एक केस में एक्सपरिमेंट करके एक मुझरिम को मारने के लिए उन लोगों ने इस मेथट के जरिए उसका ब्लड ट्रेशर कम करके केस को सल्व किया था या आप क्या कह रहें डॉक्टर? यस, ऐसा हुआ है हो सकता है उसने ये खबर पढ़ी हो या फिर किसी ने उसको इसके बारे में बताया हो लेकिन बिल्कुल उसी तरीकों का अपनाया है अगर ये आदमी उसी तरीके से हत्या करता है तो ये एक नॉर्मल आदमी नहीं हो सकता आपका मतलब वो पागल है डॉक्टर? ने, ने, मेरा ये मतलब नहीं कि वो पागल है मुझे लगता है हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो एक चालाक साइको है ये जो हत्या करता है उसके कारण हो भी सकते है या फिर सम्टाइमस नहीं भी हो सकते है उसने फैसला क्या कि साफ्ट एयर इंजिनियर जीने के योग्ये नहीं है और उसका कतल कर दिया साइको मंडरस ऐसे लॉजिक नहीं रखते हैं इसी तरह एक बार स्टेट्स में जेड वर्ट से जितने नाम शुरू होते हैं साइको ने उन सब को मार डाला अब आप भी बताइए इसको क्या कहेंगे यानि वो और भी सॉफ्ट एयर इंजिनियर्स की हत्या करेगा नो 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 साइको किलियर्स का कोई भी बना बनाय तरीका नहीं होता यहां अने किसम की केसेस हैं यह किस तरह का केस है डॉक्टर? इसने आपको पहले ही फोटो भेजा है बहुत यह अकलमंदी से मर्डर किया है मुझे लगता यह दिमागी तोर से बहुत तेज है यह जब दूसरा खून करेगा तब ही हम इसके बारे में आपको बता सकते हैं कि यह किस तरह का खूनी है नो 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 हम दोबारा ऐसा मर्डर नहीं होने दे सकते वे हैब टो स्टॉप दिस नॉनसेंस सी गोतम इमेडियेट एक स्पेसल टीम तायार करो और मुझे फॉरण रिपोर्ट दो ये सर करती चलो जी हम को मोमेंटो देकर आते हैं ये नहीं नहीं मैं उटी जा रहा हूँ वाई ये उकलिप्ट्स का तेल खरीदने कैसे जाएगा बस से क्यों कार से क्यों नहीं अगर उटी जाना हो तो बस से जाओ या फिर बाइक से जाओ तभी ठंड का एसास होता है कार्ती हर वीकेंड पर तुम उटी चले जाते हो लगता है वहाँ कोई लड़की पटाली है एक शबद आगे पीछे करना है मैंने लड़की को नहीं लड़की ने मुझे पटाया है से यू गाइज बाइज करता है ए आतें जड़ांकि आतें जड़ ओम स्टोभ अञर उन पूस मेश मेशी हुप्ट परोन यार qualify नड़ करे टी एह संदोरी मेशही मेशर हमाए स्टने आतें fini मुवश知道 है उनद आतें आतें किह अ८्ट कर लाओ कर दो टहाओ कर दो दो और बहाँ कर दो भाँ कर दो हो नजब आखिए हम एम एज करा तो हम एग एगनास हम एग chili अए हम एग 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 हम एख ए एग एगик सब्सक्राइब यहां कि नहीं है यहां कि अब में है देखो जल्दी देखो इसमें तो चादर फाड का रात्मत्या कानी की कोशिश की ले चलो ले चलो इसका सिर्वी फट गया है इसना फून बे रहा है जल्दी ले चलो जलो जलो सेर आप बातें करते रही है मैं कट कर रहा हो ना जाना यहां से सारी सर हलो आप गौतम सर है हाँ बोलाओ आप मैं मैं मुझली हूँ मैं जिस दिन खोया था उस दिन सफेद कमीज और काली पैंट पहन रखी थी सर मैंने अपना बायो डेटा बताने के लिए फोन नहीं किया था सर इस अपने अगले शिकार की फोटो पर भेज़ दी है एए ए एए ए तेरी हिम्मत कैसे हुए यह सापात करने की को है तो तो जिए क्या चाहिए तू कहां से बात कर रहा है तू पहले बहुत बढ़ी गलती कर चुका है कहा है तू पता आपने इंजीनियर को तो मर ने दिया सर यही उसके द्वारा भेजी गई दूसरी फोटो है उसने फोटो का फ्रेंट और बैक दोनों डॉलप किये हैं पहले फोटो की तरह इसमें भी पीछे कुछ लिखा हुआ है यानि यही इस का अगला टार्गेट है जो लोग दुनिया के लिए बोज है उन्हें मर रहा होगा इसका मतलब क्या है ये सब क्या हो रहा है कोई मतलब नहीं बस बक्वास पर लताया मुझे लगता है कि वो हम से कुछ कोई खास बात कहना चाहता है I have an idea, sir, ये चार लकिरे मिलके रहे घड़ी की आकार देती है That's true, sir, ये सही कह रहे है, अगर ये बारा, तीन, छे, नो है, तो ये छोटी सुई है, और ये बड़ी सुई है Good Sir, इसा समझे तो उपर से नीचे है, तो हमारे पास चार आप्शन है, 3 o'clock, 6.50, 9.30, 12.45 Hmm, ओके, ये एम है या पी एम है Sir, अगर इस पोटो को देखा चाहे तो इसमें morning, evening और कुछ लिखा है Right Sir, इसमें morning और night कटा हुआ है, इसलिए अब बचता है दुपहर और शाम यानि सवाचे या साड़े नौ भी नहीं है, अब बचता है, 12.45 से 3 मज़े, अभी एक बज़ा है तो, 3 मज़े वो मडर करने वाला है Oh God, Sir, सिर्फ 2 गंटे हैं या आदमी कौन है, कहा है, अपने मडर के बारे में चानता है या नहीं, इस तरह के कितने ही सवाल है, इनका जवाब कैसे मिलेगा बोलो मेरे पास एक सुझाओ है, Sir, इनकी फोटोस के जेरोक्स निकाल कर, शहर के सभी पुलिस थानों में भेज कर, इनके बारे में अगर कोई जानकारी मिल सके, तो उसे निकलवाते हैं, Sir Sir, एक और बात, यहां के सभी टीवी चैनलों पर, मेरा मतलब, NDTV, BBC TV, तेज़ टीवी, आज तर टीवी, इन सभी टीवी चैनलों पर, इनका फोटो हर 10 मिन में फ्लैश करके, किसी को भी इनके बारे में कोई जानकारी हो, तो कमिशनर आफिस में दे सकता है Sir, राशन कार, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसन्स, पैन कार, वोटर आइडी जैसे ओफिसों में इनके फोटो देखकर, यह कौन है पता लगा सकते हैं, Sir ओके, किसी भी तरीके से इसे ट्रेस करने की कोशिश करो, एक मिनिट भी बेकार नहीं जाना चाहिए, हमें यह आपरेशन तुरण शुरू करना चाहिए एक विशेश सूचना, यहां की जिला पुलिस एक आदमी की तलाश कर रही है, उनकी पहचान के लिए उनके फोटो को टिवी चैनल्स पर दिखाया जा रहा है, अगर उसके बारे में किसी को जानकारी हो, तो दुरण पुलिस से संपर करें झाल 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 इस फोटो में जो आर्मियों से कभी देखा है नहीं नहीं देखा ओके मुव जो अभी अभी टेलिवीजिन को ओन किये हैं अगर आप इस शक्स को पहचानते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें आप चाहे तो मैं आपके लिए वो नंबर दोबारा दोहरा सकती हूँ 044-244-51020 ये ये तो प्रोफेसर है प्रोफेसर? कहा रहे? टीवी पर अपने प्रोफेसर दिख रहे हैं यार हमारे कॉलेज के प्रोफेसर है मैडम एक मिनित लगता है वो किसी कॉलेज के प्रोफेसर है वेरे गुड वेरे गुड प्लीज अपना नाम बताइए रेकॉर्ड कीजे सर ये कल्यान चर्मा प्रोफेसर है ये तो अच्छी बात है मैं उनके सेल पर ट्राइ करती हूं सर हाई विंदो हाव अर्यू लाइन मिली क्या सर लाइन एंगेज है घर पे पोन करते हैं सर कम आन ट्राइ बाइद अवे वैसे मैं दो दिन पहले तुम्हारे फोन का इंतसार कर रहा था कम आन बताओ कुछ भी हो मुझे बताओ तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है लिसन मी यू गाट ए वेरी ब्राइड फ्यूचर कम आन कम आन पिक अप शेल जा कल्टो रूम को फोन करके तुम्हारे गर जाने के लिए कहो ओके सर देखो मैं तुमसे एक बात कहना चाहूँगा किसी भी फैसले को जल्दबाजी में नहीं लिया जाता सोच समझ कर लो लगता है मेरे सेल पर दूसरी कॉल आ रही है लेकिन मुझे उसकी परवा नहीं है तुम राजी हो जाओ वही मेरे लिए ज़रूरी है कम आन टेल मी कम आन पिक अप दे फोन लाइन लाइन में भी गंटी बज रही है लेकिन मैं सब को वाइट करके तुम्हें माद तो दे रहा हूँ मुझे विश्वास है तुम समझ सकती हो इसके बाद तुम ही फैसला ले सकती हो ओके तुम्हारे दिल में शिरिंज से हवा भरने से वो हवा तुम्हारे खून को दिमाग तक जाने से रोकेगी तुम्हारा दिमाग काम करना बन करेगा तुम्हारा दिल भी काम करना बन करेगा और तुम्हारी मौत हो जाएगी कॉम ओन, पिक अप दो फोन हलो, मिस्टर कल्यान शर्मा सर, सर आप ठीक है न? हलो, हमसे बात कीशे आपकी जान खत्रे में, जल्दी जवाब दीजे यार लेट क्या कह रहे हैं अब? पहले फोन करना था न, वो वो तीन बजे मर गए सर, क्या होँ सर? हम, इस टेट! हाई, आइम कार्थेक, मुंबई का हूँ सॉफ्ट्वेर इंजीनियर हों, और मैं अपना वीकेंड ऊटी में बिताता हूँ इसके पीछे बहुत ही सुन्दर वज़ा है येस, मेरी गर्फरेंड प्रिया किसी भी लड़के के लिए सबसे अच्छा तोफा होता है एक लड़की का दिल और प्रिया ने मुझे अपना दिल ऐसे ही नहीं दिया इसके पीछे एक इंट्रस्टिंग कहानी है मुझे आज भी हमारी पहली मुलाकात याद है और वो पल मैं मरते दम तक भोल नहीं पाऊँगा हाई, कार्टिक ने बताया होगा हाँ, मैं प्रिया हूँ जानते हैं मैं इतनी तेज क्यों जा रही हूँ आदे घंटे में कार्टिक बस्टेंड पर आ जाएगा एक्चिली, जैसे ही वो यहाँ पहुचता है वो मुझे सबसे पहली देखना चाहता है मेरा भी यही हाल है मैं हर दिन उसे अंगिरत बार याद करती हूँ उसने मुझे इतना बेचेंड किया है कि क्या कहूँ पता है जब मैं पहली बार उससे मिली थी तो इतनी इंप्रेस नहीं हुई थी यह किसका है? पता हुई सॉरी नहीं नहीं तुम थोड़ी लेट आ सकते थी या फिर मेरी बाइक थोड़ी पीछे होती तो अच्छा होता क्यों? मिस हो गया न? क्या मिस हो गया? एनिवे सॉरी इस ओके फाइन मैंने सॉरी कहा न सिर्फ सॉरी कहा तो और क्या कहूँ? यह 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 क्या कर रहा हूँ? सी यू लोकिंग वेरी प्रिटी अपनी नजर उतर वाले न उस पहली मुलाकात के बाद मैं उससे कहीं नहीं मिला प्रोजेक्ट की खत्म करके मैं मुंबई जाने से पहले उससे एक बार मिलना चाहता था सबने कहा कारतेक, all the best कारतेक, अच्छे से काम करना लेकिन मैं उससे एक बार मिलना चाहता था लेकिन मुझे उस दिन एक बात समझ में आ गई थी कि जिन्दगी में जो कुछ भी अचानक होता है उसका कुछ अलग ही मज़ा है हलो, हलो हे, हलो जी हाँ, मेरे उससे मुलाकात हुई हलो, हलो sweet second chapter, प्यारी सी दूसरे मुलाकात excuse me yes, just wait I'm coming intazaar khatm hua choई झाल झाल हलो मैंने ड्रेस लेक्ट कर लिए है नीचे आकर बिल बना दीजे हलो क्या कर रहे हैं आप जी मैं आपको ही देख रहा हूँ वाट कमिंग कमिंग वन मिनिट बस अभी आया हलो याद नहीं हो ना नहीं वेल ट्राफिक सिगनल दुपट्टा अब कुछ याद आया या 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 अच्छा देखा आप मुझे भूल गई थी लेकिन मैं आपको भूल नहीं पाया था बहुत बड़ी गलती कर दी उस दिन आपका नंबर लेना चाहिए था मैंने सोचा भी नहीं था कि उंटी मैं आपको ढून पाऊंगा थैंक गॉड मुलाकात होई गई एनिवेज आम कार्थिक आईटी गाई मां हाट पेशेंट नहीं है और नहीं मेरी बेन की शादी होनी है मुंबई में काम करता हूँ उटी में एक प्रोजेक्ट पे रिसरच कर रहा हूँ एक महिना यहीं रहूँगा और वक्त का सही इस्तमाल करूँगा आपके पास कागस है या फिर हाथ पर लिग्देता हूँ नहीं एट जाएगा ने मिट जाएगा न्हीं प blueprint वो किसली है मेरा मोबाइल नंबर घर का नंबर हीमेल यड़ इडि सब कुछ लिखने के लिए लेकिन क्यों वाट करने के लिएंग बात करने के लिए मेरे पास और कोई काम नहीं है क्या याद करोगी, मुझे जरूर याद करोगी यही है अगला स्टेज अगर कल आप मुझे से बात करना चाहो मुझे से मिलना चाहो तो अफसोस नहीं होना चाहिए न मुझे फोन कर ले न हैलो ओके ओके चिल नहीं चाहती तो जाने दो अगर मुझे पता होता ये आपकी दुकान है तुम्हें कभी अंदर नहीं आती आपकी दुकान में नहीं है यही कहेंगे न ये लिजे आपने जो मांगा था ले आया इसमें से पसंद कर लेजेए, आपको और वेराइटी चाहिए तो दिखा दूंगा मैडम, आपको क्या चाहिए मैडम इसके लिए ट्राउजर चाहिए आपके हाथ में ट्राउजर ही तो है मैडम सॉरी, टॉप हाँ, ठीक है क्या साइज मैडम साइज क्या है थरी सिक्स वाव लगता है इसने मुझे देख लिया स्क्यूज मी खुश नहीं तो मुबाइल नंबर लिख लीजिए आसानी से याद रह जाएगा नाइन एट फूर वान जीरो अगले पाश नंबर के लिए उल्टी गिंती करो जीरो वान फूर एट नाइट तुम्हारे फोन का इंतजार करूँगा वेस्ट अफ टाइम मुझे पता है तुम फोन करोगी मैं इंतजार करूँगा बाई जानता था जानता था जानता था तुम्हारे फोन का इंतजार करूँगा बाई देखा अब बस प्रिया के ही फोन आता है सुबर शाम दिन रात मेरे इंबॉक्स में सिर्फ प्रिया की ही मेसेज है प्रिया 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 लेकिन पहले तो उसने मुझे एक कॉल के लिए भी तरसा दिया था जिस दिन मैंने उसे नंबर दिया उसके बाद मुझे हर दिन हर पल उमीद रहती थी कि वो आज कॉल करेगी, अभी कॉल करेगी जब भी फोन के घंटी बचते थी तो मुझे लगता था कि उसी ने फोन किया होगा लेकिन वो किसी और का फोन होता था मुझे इंतिजार था कि मुंबई जाने से पहले उसका फोन एक बार जरूर आएगा और इसी तर में दिन रात उसके फोन का इंतजार करता रहा दिन बीटते जा रहे थे कम से कम एक Mist Call ये एक message लेकिन नहीं, कुछ भी नहीं आया जब कभी भी उसकी याद आती थी तो message type करती थी लेकिन बेजती नहीं थी उसका number डाईल करती थी लेकिन बात नहीं करती थी, क्यों करूँ, किस लिए करूँ वो आखिर कौन है मेरा, उसने मेरे लिए ऐसा क्या किया है, मैं इसी उधेड़ बुन में थी ये मेरा एगो था, या लापरवाई थी, पता नहीं, लेकिन उससे बात करने की हिम्मत नहीं होती थी नेक्स्ट मिस्टर कार्टिक फ्रॉम मुंबई, और अचानक एक दिन, वो मेरे घर आगया, कमान कार्टिक, कमान स्टेज, कमान स्टेज, मम्मी, बिजली चली गई, अरे बापरे, बिजली चली गई, मुझे मिक्सी चलानी है, ए प्रिया, कहां जा रहे हैं, मम्मी, आजकर जिल लोगों को प्यार का अनुभव भी नहीं होता, वो प्यार के सक्सेस औफ फेलियर के बारे में बहुत सारी कवीताएं लिखते हैं, आप कुछ कहना चाते हैं, अपने एक्स्पिरियेंस के बारे में? येस, आम इन लव कितने दिनों से? बस चौदा दिनों से जस्ट फोर्टीन देज? इंट्रेस्टिंग, पहले किसने प्रपोस किया? मैंने किया था उनका नाम? सॉरी सॉरी? वेरी कुद नेम मेरा मतलब मैं उसका नाम नहीं जानता हे कातिक, मैं पुछ कर बता हूँ क्या? I'm just kidding उसने क्या कहा? अभी जवाब नहीं आया मैं इंतिजार कर रहा हूँ कातिक, मैं हुड़ा अगर उसने मना कर दिया तो तो फिर रोहेट, उसे भगा रूंगे? ओके, all the very best आपका प्यार सरूर सफ़ल होगा दूसरी में ना है कौन से उंगली पकड़ने, बता दो मैं पकड़नूगी लो बाबा, गलत इसे गलत उंगली पकड़नी तो कोई बात नहीं, ट्राइ तो कीजिए ये बात येस मतलब वो हां कहेगी हलो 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 तुम्हारी तरह कितने लोग आएगे अगर मैं वो वाली उंगली छूती, तो भी तुम यही कहते, करेक्ट? ऐसी बात नहीं है आपने हाँ वाली उंगली पकड़ी थी मैं जानता हूँ मेरे साथ सब कुछ आच्छा ही होगा वो कैसे? दैस दैस साइकलोजी साइकलोजी? हाँ, जैसे कि अगर कोई सडक पर रास्ता पुछता है तो आम उसे रास्ता दिखाते हैं कैसे? यहां से सीधे जाईएए वहां से राइड पिर लेफ्ट फिर सीधा जाईएगा आप इसी उंगली से रास्ता दिखाएंगी न? इस उंगली से नहीं न? नहीं लिए वैंक यू वाच मैं यस मडम इन दो उंगलियों में से एक को पकड़ो यह क्या नहीं खेले मेडम पकड़ो ना यह कहा था ना ओ माइग आप नहीं समझोगे जारे दो यह प्यार का मामला है अरे प्रिया तो कहा गई थी तेरी जाते ही फिजली आगे थी चल तो हाथ पाधो ले मैं खाराना रहती हूं एक उंगली पकड़ो वो क्यों पकड़ो ना हे हे देखा ना ह्थबोot हूब मैं हूब हूब हलो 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 गँटर्टिक बोल रहा हूं हलो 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 कॉन ए-घृृ और ए-घृ। क्या हुआ, अकिल अकिल हस क्यों रही है? मेरी फ्रेंड ने एक जोक सुनाया पता नहीं कैसे किसे जोक बोलते रहते हुआ हलो हलो, हुस्स देस हलो मैं प्रिया हलो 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 ऑ शहाओ में, या, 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 या येस, हलो, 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 कौन बोल रहा है, हलो, अगर आप बात नहीं करेंगे, तो मैं बहुत बड़ी-बड़ी गालियां दूँगा, देखने में तो कितना डीसेंट लगता है, लेकिन ये तो गालियां देना भी जानता है, हलो, हाई, प्रिया, उससे ही पता चिल गया, मैं जानता हूँ, ये तुम ही हो, क्योंकि आज تक मुझे किसी ने मिस्ट कॉल नहीं दिया, क्योंकि जब भी कुई कॉई कॉल करता है, तो बात करता है, यो खामोश नहीं रहता प्रिया, कुछ तो बोलो Say something चाहे मुझसे बात करो, मुझे डांटो मुझसे बात करो मुझसे बात करो प्रिया हलो प्रिया, समझ गया तुम मुझसे बात करना चाहती हो पर जज़क रही हो प्यार में ऐसा ही होता है फाइन, फोन पर बात नहीं करते है कुछ और सोचते है क्यों न हम दोनों कल मिलें और एक दूसरे से अपने दिल की बात करने की कोशिश करें वही अच्छा रहेगा चलो ठीक है, तुम मुझसे बाते मत करना चलेगा पर एक बार मिलने आओ आओगी न अपरिया तुम आओगी लेकिन बात नहीं करोगी तो भी चलेगा, लेकिन तुम आना जरूर मैं इंतिजार करूँगा हेई कार्तिक, वो आएगी ना तुमने बुलाया है, तो मैं क्यों नहीं आओगी एक लास्ट आप प्लीज जैसा कि मैंना सोचा था, वो मुझसे मिलने आई इत्थफाक से मैं जिस बस में जा रही थी, उसी बस में कार्टन भी आ गया कार्तिक, कार्तिक स्क्यूज मी, ये बस स्पॉटनिकल गार्टन जाएगा अरे वो इदा रही आ जाएगा आने देना वो चड़ गया क्या लगता तो है लगता नहीं चड़ गया अरे तु देखकर बता न, वो क्या कर रहा है वो टिकट कंड़क्टर से ले ले ला है कोई आइडिया दे न हेई, उसने कहा है न, कि तुम्हे कुश करने की जरुरत नहीं है बस आकर खड़ी हो जाना लेकिन अगर वो तुम्हे किस करने को कहेगा तो तुम किस मत करना वो किस करने के लिए कहेगा क्यों औरी, जान बुझकर पूछ रही है या उम्मीर के साथ शुक्र, पहले देखने क्या करना है मेरी आखो के सामने प्रिया खून से लगपत हो गई है प्रिया हॉस्पिटल में जब मेरी आख खुली तो कार्थिक मेरे सामने ही था थैंक्स सिर्फ थैंक्स तो फिर और क्या चाहिए तुम ज़रा बाहर जाओगी चे मुझे मालूम था प्रिया साउधान रहना बस के बाहर कोई दंगा हो रहा उन्होंने गुस्सा बस पे उतार दिया एक पथर उठा कर फेक दिया कांश तूट गया फिकर की बात नहीं है पर डॉक्टर ने कहा कि जो डॉक्टर ने कहा हुआ ही कह दू कार्थिक बहुत अच्छा लड़का है उसे मिस मत करना उससे प्यार करना उससे शादी कर लेना ब I say you won't, just go out from here. I'll get you to rest. You're a good, good movie body. Ah, here, go, go. Now he's all right. Now he's all right. Now he's all right. कर रहे हैं इसे ले जाके पनिश्मिंट सेल में डाल दो चाहे कुछ भी हो जाए इसे बाहर मत छोड़ना वहीं पड़े सड़ने दो ठीक है चलता हूं डाउं ओके सर चलता हूं डाउं ओके सर अधकरी खोल दो जीटी कोट जीटी कोट जीटी कोट है सर खोलो इस त्री पूलिस सेशन पे आ रहा हूं क्या केस है गाजा क्या केस है सही सही बताओ खरीदा या बेचा खरीद कर बेचा है सर क्या हो तू अपना मूने खोलेगा ए तलाशी लो ए कुरता उतार बनियान भी उतार पैजामा के तरी बीवी उतारेगी चल उतार देखो इसके अंगुटे में तीले क्या है सर मातेफिन निशान है सर और कोई भी निशान है क्या देखो माइक फ़ायर रिसुविंग ओवर कोई नया कहती आया क्या यस सर अभी अभी आया है पंतर दिन की रिमांड पे है अभी यह इंट्रिकिया ओवर सारी कारेवाई होने के बाद मेरे कमरे में बेज़ देना ठीक है स प्रेश आये कितने लोग यहां क्या क्या करते हैं कुछ लोग श्वेटर बेशते हैं तू गांजा क्यों बेच रहा था तुसे पूछ रहा हूं बेचा या नहीं मेरे सवालों का जवाब दो सिर मत हिला सर इसको पनिश्मेंट सेल में डाल दो यह तो रिमांड क्या दिये सर इसे हम पनिश्मेंट सेल में कैसे डालेंगे जो करने के लिए कहा वो कर राइट सर कारे लिए कर दो राइख रहा यह था ख़ा रहा है गाताम सर इधरा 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 झाताम सर इपाफ्डरन मुपले अजनर मुआ आई रिध रिध ए, क्यों ने? ए, क्यों चिला रहा हो? ए, क्यों ए ए, क्यों अचयाएं है सु ए. Time are you लग्ग! सर पहले जिस सौफ्ट्वेर इंजिनियर की हत्या हुई और अब जिस प्रोफेसर की हत्या हुई उन दोनों में कोई भी संबंद नहीं है वो दोनों एक दूसरे को जानते भी नहीं है हमने उन क्लब के फ्लैट के और उनके जान पहचानवाले लोगों को सब को चेक कर लिया है सर बट एपसलूटली दिर इस नो रिलेशनशिप इन बिट्वीन देम प्रोफेसर ने मरने से पहले आखरी बार फोन पर अपनी स्टूडेंट बिंदू से बात की थी उस लड़की से पूछताच करने के लिए इंट्रोगेशन रूम में उसे बिठा रखा है ठीक से पूछताच करना ओकी सर प्रोफेसर कलियान शर्मा का मठर होने से पहले वो तुम से फोन पे बात कर रह थे क्या बात की थी? हमारे कॉलच में एक कल्चरल प्रोग्राम होने वाला है उसके अर्रेंज्मेंट के बारे में और गेस लिस्ट के बारे में हम लोग बात कर रहे थे पिछली वीक भी तुमने four times उनसे बात की थी क्या तब भी तुम उसी प्रोग्राम के बारे में बात कर रही थी नहीं मैडम, कभी-कभी हम लोग subject के बारे में भी discuss करते थे जब भी तुम उनसे बात किया करती थी तो क्या तुम्हें कभी ऐसा लगा कि वो किसी प्रोग्लेम में यह मुसीवत में है या फिर वो किसी वो जैसे disturbed है यह feeling हुई थी नहीं मैम, I'm sorry, मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता Are you sure? Yes, मैम तुम कुछ tension में दिख रही हो? नहीं मैम, अच्छानक मेरे घर में पुलीस आकर एंक्वाइरी करने के लिए यहा लेकर आती है इसलिए टेंशन में हूँ ओके, you can go ओके, थैंक्यू मैम Something, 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 something is missing एक लाल रंग की इंकी बोटल लाओ एक लाश की तरह नीचे लेट कर दीवार पर गौरे लिखने की कुशिश करो Sorry, sir, इंक ज़्यादा होकर बह गई है गनेश, थोड़ा पास जाकर ट्राइ करो Okay, sir मिरी बास सुनो गनेश ने जब वो लिखा, तो इंक नीचे बह गई इसी तरह मरने वाले ने जब वो लिखा, तो खून बहकर इस तरह आया हो सकता है, उसमें C लिखा हो और खून बहकर G बन गया हो Yes, ये गौरी नहीं है क्योंकि अगर गौरी होता, तो उसमें G-O-W-R-I होता यानि वो G नहीं है, C है सर, जैसा आपने कहा गर ये G नहीं C है, तो C-O-U-R-I नाम का कोई शब नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है It's an incomplete word C-O-U-R-I C-O-U-R-I या, सर, कुरियर, सर कुरियर मडर केतने बज़ा हुआ, सुबे साड़े ग्यारा बज़े और कुरियर आने का टाइम क्या है? पोस्ट में सुबे साड़े साड़े ग्यारा का आते हैं, कुरियर दिन बर आता है, सर मिस्टर प्रभू, आप मोहलल के घर फोन कीजिए, और पता लगाईए, उस समय उनके घर कोई कुरियर आया था, क्या? यस, सर प्रिया, सौ साल जी होगी कहा हो तुम? मैं रास्ते में हूँ, बस पहुँच रहा हूँ ए, मताओ, मैं उटी में नहीं हूँ उटी में नहीं हो, तो कहा हूँ? मैं मुंबई में हूँ वाउ, सर्प्राइज अच्छा, बताओ, कहां ठहरी हो, और कब मिल रही हो? नहीं, मिल सकती, मैं अपनी पैरेंस के साथ एक रेलेटिव की शादी में आई हूँ बैंडरा में घर पर ही फंक्शन है और वो रेलेटिव्स और फ्रेंज के लिए ही है इसलिए मिल पाना मुम्किन नहीं होगा कार्टिक वो दीदी, आपको कोई नीचे बुला रहा है कौन है? अब वहाँ जाकर देख लो हे, कार्टिक यह यहां क्या कर रहा? कार्टिक, प्लीज तुम्हें यहां से चले जाओ प्लीज समझने की कोशिश करो मैं क्यों जाओ? किसी ने देख लिया तो मेरे पापा ने देख लिया तो हमारी शादी करा दिंगे कार्टिक, अगर कोई पूछेगा तो मैं क्या चवाब दूँगी? इतने बड़े घर में इतने सारे महमान है मुझे कोई पूछेगा यह नहीं कि मैं कौन हूँ, समझी? कोई चांस ही नहीं है एस्क्यूज मी, आप कौन है? चाचा जी, आपने पैचाना नहीं? अरे मामा जी, आप भी मुझे भूल गए? क्या कहां मामा? हलो, यह दोनों भाई हैं, तो यह चाचा जी और यह मामा जी कैसे हो गए? तुम कहना क्या चाथे हो? ओ, दोनों भाई हैं हैं है? ओ, सिली मिस्टिक आप यहीं रुकिए, मैं एक फोन करके आभी आता हूं है थैंक्यू थैंक्स, मुझे नहीं, उस आंटी को बोली अंकल कैसा था? सूपर दूपर हिट था, और भी मसाएगा अगर हम छट पर जाएंगे हैं, चलो ना छट पर मिलता है मम्मी आ रही है, मैं रखती हूं थैंक्यू ओके आंकल झाला कैसा मामा तुम्हारा जीजा रहा इसका जीजा आभी तो तुमने जीजा कहा वह तो इसका हुआ आपका नहीं कैसे शुरुवात से बताना होगा मैं तो शुरू में ही आ गया था हरे, इससे समझाने तो तो मेरा मतलब है सुमी का मामा हुआ तो मेरा साला हुआ मेरा साला हुआ तुम्हारा जीजा हुआ तुम्हारा जीजा हुआ तुम्हारा साडू हुआ ना कुछ भी हो बस यह सबज में आगया अब लापस में क्यों बहस कर रहा है चलो उसी से मिल लते है जीजा जी से मिलना है बोलो सादू से मिलते हैं कहो अरे वो मेरा जीजा ए रे मेरा साडू है चलुआ पहले पार चीक है चलो हे परीया साले साड़ साव अच्छे ना जीजा जी कब आए? बस अभी आया ऐसे क्या देख रहे हो अब चिंटु बाबु के देख दूओ ना आप तो पैचान लिए ना हाँ बिल्कुल सही पैचाना मैं अभी आया एक फोन कर लेता हूँ आप एक दूसरे को जानते हो नहीं है चिंटु बाबु कर वेटा ने अचैने हैं चिंटु अंका बोलता odd रिमा Holz पहले से बताओ ना धेखो यह सूमी बेटी के मामा है तो मेरे साली और साली उसे मेसलेचा हुए इनकर जीताओ और नामा करेंов और सभी इंडे नमस्ते, साले साहथ जला, एक फोन करके आता हूँ, एक्स्क्यूज मी, समझ गया, समझ गया, मैं तुम्हे कुछ दे रहा हूँ, वो जाकर महंदी लगाने वाली आंटी को दे देना, ठीक है, पिताची मुला रहे हैं, मालिनी, तू लगा देना, ठीक है, मैं लगा देना, ठी दीदी को ना, चला, हाँ, उसी दीदी को ना, हाँ, उन्हें, ठीक से दोगी ना, जाओ, हे, तुमने मुझे किस क्यों किया, किस मैंने नहीं, उस अंकल ने दिया है आपको, क्या कहा, अंकल, आओ, क्यों रो रही हो, एक लड़के ने मुझे, उस छोटी लगा, किस बेजा, लट्टी के हाथ किस बेजा, क्यों बेहन, किस भी कोई हाथ से बेजने वाली चीज है, ठीक, ठीक, चलो, मैं पुछता हूँ, चलो, भाया, वो, जो फोन पर पापर, अरे वो लड़का, वो तो चिंटू जी का बेता है, मेरा साला लगता है, उसे तुमारे बहुत पैसे, तो चलो, बात पक्की कर देता हूँ, चला, क्या बात कर रहे हो, मुझे लगी रहा था कि कुछ न कुछ होगा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, कौन थी वो, कोई चश्मेश लड़के थे, ठीक है, मैं देखती हूँ, ओके बाई, चश्मेश वाली, क्या होगा वाली, कैसे देख रही हो, दीदी, भाईया ने पसंद किया है उस लड़के को, मेरे लिए, अच्छा तो वो है, तुझे पसंद है ना, अच्छे तो बहुत पसंद है, लेकिन दीदी, मुझे शादी से पहले ना, तेना पसंद नहीं है, तो उसे जाकर कह दो ना, कैसे कह दो, इसमें सूचना क्या, दीदी, तुम ही कुछ करो ना, ओह भाई, दीदी, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, आप पिछा कर पुछे ना, नहीं, नहीं, मैं नहीं जाओंगी, प्लीज दीदी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जाओंगे ना, दीदी, तुम यही रोको, है, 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 तुम अपने आपको समझते क्या हो, हा, एक जवान लड़की को किस सकता है, हीरोई नहीं पूछ सकती, क्या, देखो, ऐसी बत्तमी से यहाँ नहीं चलने वाली, हम लोग बहुत ही टीसेंट फैमली से है, वो तो देखने से ही बता चलता है, किसी अंजान लोगों से ऐसे बात करते हैं, क्या, मैं आप से बात नहीं करना चाहता है, मैं जाके उ अप यहाँ में रहना सीखा, मैं, मैं उलसे, दीदी, देखिया, आप अप अची बात नहीं है, आपको पता हैं, कौन से फैमिली से बिलॉग करता हूं, कैसा लड़का हूं, कुछ नहीं जान दिया, मैं च्छतर जानती हूं, कि तुम किस तरह की लड़के हो, हम लोग ऐसी दावत खाई हो, क्या, कुछ भी नए, काम बन गया, बापा, तुम बाद में बात करना, बहुत गुश्य में हो, पांच मिनट के लिए, उपर छट पे है, सिर्फ पांच मिनट, पापा, तुम नहीं आओगी, मैं चला जाओंगा, तुझाओ, इस जेल का वातावरण, पनिश्मेंट सेल, पुलिस की मार, ये सब उसके अंदर एक डर पैदा कर देगा, अभी बुला कर पूछने से, अच्छा मैं, बाद में बात करता हूँ, ये तुम्हारी मार खाने के उम्र है क्या, हाँ, अच्छा चलो बताओ, ये जेल की जिन्दगी, पनिश्मेंट, टॉर्चर, इन सब को तेरा बदन सेह सकता है क्या, देख, एक ही बार की मार में तेरा बदन तूड़िया, अन्ना से बात करेगा, क्यों नहीं दिया, तेरे पास जो भी है, सब कुछ दे दे, अपोलो मिलाज, गौतम नगर में बंगला, इन सब का इंतिजाम अन्ना से कहके मैं करवा दूँगा, किस लिए दुश्मनी करता है तू, हाँ बोल, आज शाम को ही घर वापस भिज़ूँगा, ये, मैं क्या तेरे से मजाग कर रहा हूं, अन्ना की पहुँच पूरी दुनिया में है, तेरे पास क्या आए बे, मेरी अंतरात्मा है, सुन, तुझे इस जेल में आए तीन दिन हो गए हैं, और बारह दिन बाकी हैं, इसके अंदर तु हमारे लाइन पे आजा, नहीं तो मैं जानवर बन जाऊंगा, सर, सर, उस साइको कह दिने, फिर से आत्मत्या करने की कोशिश की, मर गया, या बच गया, बच गया, सर, चल्दा, बंद करो, बंद करो, नहीं सर, मैंने पता किया था, उस दिन उसके घर में कोई कुरियर डिलेवरी नहीं हुई थी अब क्या करो ओके, एक काम कीजी केके नगर के कुरियर आफिस में जाईए और पता लगाईए कि उस दिन मोहनलाल के घर में कोई कुरियर आये था कि नहीं हमेशा की तरह ये विकेंड भी प्रिया के साथ ही बिता रहा था ए इदारा लेकिन खोशी ज्यादा देर तक साथ नहीं निबाती तुम चिंटू बाबू को बेटे नहीं हो फिर कौन हो दरसल इन्होंने कहा कि मैं उनका बेटा हूँ तुम जूट बोल रहे हो तुम साथ साथ बताओगा किसले आए हो या मैं पुलिस को बलाओ नहीं जूट तुम लट गट हो या मैं राव यूर राइट सर आपका शक्स है उस दिन कुरियर वाले ने उसके घर में कुरियर की डिलिवरी की थी सर डिलिवरी करने वाले का नाम राजा राम है सर वेरी गुड उससे पुश्टाश करो और यहां ओफिस में लेकर आओ यह सर आरे यह कौन है क्या परेशानी है इतनी देर से यह हमें बेवकूब बना रहा था कह रहा था कि चिल्टू बाबो का बेटा है सुनिये मैं आप लोगों को परेशान करने नहीं आया हूं मेरी बात समझने के कोशिश किजिए इसे कैसे छोड़े उपारे में इसको नहीं चोड़े को बड़करें करेंगे तो अपनी अगर इस बार आत्माहत्या की कोशिश की तो बहुत मरूंगा जाबे लब मुझे मरने दो या मुझे महर ही डालो माजी लने ही जादा कदेर के नम से साइंग की है वो देखने में कैसा दिखता है ठीक तरह तो याद नहीं है मैडम बेकिन में जल्दबाजी में कुरियर देख रहागा एक से याद कर चेहरा याद है सर बहुत जगह पर ब्राउन युनिफर्म यूज करते हैं वर एक्जामपल वी टेक पोस्टल डेपाटमेंट सिकुरिटिस सम कमर्शियल शॉप्स लाइक इनफिनिटी मॉल फोसिजन होटल और ऐसे बहुत सारी जगह सर फ़े मिलिये कि उसके घर के सामने एक बहुत देर तक ट्राइसाइकल खड़ी थी सर आपने जो लिस्ट बनाई उसमें ट्राइसाइकल तो ही नहीं सर्ण यूनिफर्म के साथ डो डेलिवरी करनेवाली एक धुकान है ।ी नगर का वेलकम स्टोर्स सर मोहनलाल के घर पर जो पोस्टल डिपार्टमेंट का कवर मिला है उस पर भी टी नगर की स्टैम थी सर अपने कॉंस्टेबल का सेलफोन भी उसी एरिया में खो गया था सर सर कहीं उस दुकान में काम करने वाला कोई आदमी ही हो जिसके हम लोगों को तलाश है हो सकते हैं हाई प्रिया क्या हुआ ये तुम क्या कह रही हो अपने ममी पापा को मनाने की मैंने बहुत कोशिश की लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ वो लोग और ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गए और मेरी शादी तैक करने के बारे में सोचने लगे इसलिए मैं किसी को भी बिना बताए कार्तिक के लिए घर छोड़कर आ गई क्यूंकि कार्तिक पर मुझे पूरा भरोसा था करता है प्रिया, यह मेरा घर है, प्रिया, यह मेरा घर है, प्रिया, यह सिटिंग रूम, यह हॉल, राइट में बेडरूम, लेट में डाइनिंग, और, हे, प्रिया, वहाँ क्यों खड़ी हो, अंदर आओ ना, ए, प्रिया, मेरे नज़्दी काओ ना, ए, क्या, प्रिया, आज हमारी फर्स नाइट है ना, तुम पागलो, प्रिया, प्लीज यार, सिर्फ एक बार, हे, जो मुझे कहना चाहिए, वो तुम कह रही हो, तुमने नहीं कहा न, इसलिए, वेट, ना कहूंगा नहीं, करूंगा, क्या, कार्तिक देखो, दूर हो तुमा, अरे, प्रिया, अरे, वो तुम मुझे कैन कहां चाहिए, वे यह राति, क्यो जाने हो, खोष मुझे को नहीं, आ का, मुझे तुम तुम पर времени, होश अब, ना रहे हा रहे हा, अ अब नक्य है, ना रहे तुर, ना रहे ना, कि अ अ अउ मेरे आड यू कि अ अ आड शेद आड यू क्यों ये बेकरारी यू ना तुम सताओ छोड़ो ना ठेहरो नसमस में आकन है लीठी सी छुपन है देखो दूर रहो कैसे पस में रखू निल की धरकन को में कैसे दिखाओ तुझे इस तरपन को में क्यों मुझे चेवो न तुम न करोत लगी हो गया मदे वानाओ हम नशें तुम अस्ताचना वीरे आला दियू ओ ही लिए मेरे आया क्यों मसले हुए कम कैसे बोले ये हम आती है शरम मेरा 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 तेरा सनुगं हो ही गया हम दर हाँ तेरी कसम कभ रही न तुरिया तिक हो ही कै हम ऐसे चाहूंगा तुम्हे देखना तुम ओ सनुगं अच्छी लगे मस्तिया अट्किया ओ नशें देख ले दिलकेशी आजानशी प्यार की ओ साचना मेरे आदा दियो ओ ही रिये मेरे आदा दियो संसोरे भुले ते अब ये सासे वह की हम चाहत की अब ये राते क्यों जाने होश मुझको नहीं आ गाया मुझको तुझ के यकी होश अपना रहे खाले हां अब नक्य है ना रहे तू ना रहे आदा ओ सुनिये मेरे आदा दियो ओ ही रिये मेरे आदा दियो कार्तिक मेरी ड्रेस दो ना तुम्हारी ड्रेस हाँ भी देता हूं यहां कर लिलो, मजाक मत करो, क्या कहा, मजाक, अरे मैं चुपचाप लेटा था, आराम कर रहा था, तुमने बातरूम में ले जा के, पलीज, शर्मा रही है, जाने मन का शर्मा रही है, आजा, पलीज दो ना, अब तुम बाहर आती हो, या, मैं फिर से अंदर आ जाओ, Τुम भी न ठीक है तुम अंदर आ जाओ रुक-ईलो ड्रेस आ रहाओ, आ रहाओ Yes, I am coming Yes Are you Mr. Kartik? जी Where is Priya? बात क्या है सर? Where is Priya? बात क्या है, बताई ही ना सर प्रिया नेचे आओ या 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 I'm coming कौन आया है पापा मम्मी अंदर आई यहना अंदर आई यह सार अपना मूव अंदर आख राशकल आप मुझे क्यों बे तेरे को पूरी दुनिया में मेरी बेटी मिली थी धर से भगाने के लिए डर्टी क्रिमिनल इंस्पेटर साहब इसको अरश्ट करके मेरी बेटी को मेरे साथ बेदिजिए प्लीज प्रिया तुम्हे पहले ही हमारी शादी हुई है रजिस्टर्ड मैरेज है मुझे एक मिनुट दीजे एज़ी यह सब क्या है सेर हम दोनों साथ में बहुत खोश हैं रियली सब कुछ नियम के नुसार है मैं आपकी कंपलेंट के लिए कुछ भी नहीं कर सकता सौरी प्रिया मैंने आपको बहुत डिस्टर्ड किया सर हम इसके बरोसे अपनी बेटे को यहां कैसे छोड़के जा सकते हैं प्रिया मेरी बात मां तू इसके साथ अकले घर में रहेगी तो यहीं तुछ मार डालेगा यहां से चल प्रिया मुझे बहुत डर लग रहा है तो मेरे साथ चत्मामी मेरी बात तो सुने रहेगा आपने मेरी बेटी को कैसे बैका के रखा प्लीज कोई एक्शन लीजिए ना प्रिया मैं हूँ ना फिक्र मत करो सब ठीक हो जाएगा रिलेक्स प्रिया रिलेक्स डोंट क्राइए मैंने अपनी लाइफ में ऐसे बहुत सारे केसिस देखे हैं आज जो तुम्हें श्राब दे कर गए हैं कल वोही तुम्हें आशिरवात देंगे डोंट वरी तुम्हारी अभी अभी शादी हुई है विश्यू एपी मैरीड लाइफ थैंक यू थैंक यू सर थैंक यू सर प्लीस कम इन थैंक यू मिस्टर कार्थिक क्या काम करते हैं सौफ़वर इंजिनियर सर हम नइस हाउस थैंक यू आप दुनों अकेले रहते हैं हाँ हम सर कॉफी लेंगे फिल्टर कॉफी वो तो नहीं इंस्टन कॉफी आपका वर्किंग शिडूल कैसा है सुबह और रात हमेशा की तरह बहुत काम है सर डे और नाइट हनी मून के लिए कहां गे थे हनी मून सर अभी तक कुछ दे नहीं किया है जैसे ही सब कुछ ठीक लगेगा हम लोग जाएंगे ओकी आम टेकिंग लीव प्रिया मैं एक पोलीस वाले की तरह है था एक दोस की तरह जा रहा हूं बाई बाई प्रिया यह तुम्हारे पैर में चुल जाता अपना ख्याल रखा करो मुझे गलत मत समझना तुम्सारे लीडल बाई प्रिया हो चे लो चेलो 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 सब्लोग चलो चलो को वहता है? को पारहा है कि यह आत्मत्य करने की कोशिश करता है अगर हम आत्मत्य करने की कोशिश करेगा ना तो हमें बताना थे एंत्मत्य क favor इंत्मत्य करता है झाल झाल सर हम जिसे ढून रहे हैं वो किसी बड़े दुकान में काम करने वाला आदमी नहीं हो सकता है क्या हो सकता है ये क्या बोल रहे हो ये मेरी दुकान है आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए सर हम पूश्टाश करके चले जाएंगे सर इस दुकान में धाईसो से भी जादा लोग काम करते हैं उसमें से डिर सो मेल स्टाफ और बाकी फीमल स्टाफ हैं सर वहाँ इतने भी मेल स्टाफ काम करते हैं उसमें से आधा घर जाते हैं आधा यहीं रहते हैं सर टोटल 228 जिसमें 138 पर्मेंट रेस्ट टेंपररी सर वन अटिसिक्स लोगों में से 42 लोग यहां डिलीवरी करते हैं देखो साथियों हम अलग-अलग चेक करेंगे तो शायद उसे मिस कर दें इसलिए सब को साथ में बलाओ आई मीन मेनिचर, सुपरवाइसर, सेल्समेन, प्लमबर, कैशियर, एलेक्रिशन, सब को साथ में मालिक को भी समझे यह सोई भी छूटन नहीं चाहिए यह सर यह चोटू, इस कस्टमर की दर प्यान दे, इनको जो चाहिए न इनको दिला दे टपाला के चाहिए हमें मिक्सी चाहिए, मिक्सी इन्हें मिक्सी चाहिए, मिक्सी, मिक्सी सेक्शन में ले जाएगा यह अभी आपको ले जाएगा चलते रहो भीड मौत करो अरे सुनो हमारे सभी फ्लोरों के इंचार्जों से कहकर सभी को सात्वे फ्लोर पर आने के लिए कहो अब छोटू तो इतना स्लोग क्यूं है इनको मिक्सी दिखाना है ले मैं देखा तो देखिए लीजी ये बड़ा जा रहे हैं मुझे प्रोफेशनल कूरियर सर्विस का नंबर चाहिए राजा राव देखो यहाँ पर है क्या ठीक है 2472-2437 मुझे पूछना था कि आपके कूरियर से एक आदमी की पुछताच के लिए पुलिस आई थी क्या इंक्वाइरी कर रहे थे किसकी इंक्वाइरी कर रहे थे राजा राम सर्व राजा राम का मुबाईल नंबर है क्या है न सब्सक्राइब नंबर क्या है मेरे पास नहीं है उसका नंबर वाइट राजा राम का नंबर 98408-24130 हाँ के 98408-24130 सब लोग सुनो सब लोग साथ वे पर चल जाओ सारे मर्द लोग ए जल्दी जाओ जलो जल्दी जाओ तब आपके चाल चाल तुझे अलग से कहना पड़ेगा क्या ए जल्दी करो परिशानिठी ऐस नोई चाहिए आप राजा राम है न है हम मताया देड़ा मिल चुक्त है कहां जल्दी करो चाहिए आपकी ब्रांच में आप को ऐसे मिलने है कहां से बोल रहे हैं पुलिस मुझे ढूंड रही है वो चाहते हैं कि आप मुझे पहचान ले मैं आपकी ओफिस के बाहर खड़ा हूँ आपको पैसा चाहिए मुझसे ले लो पर मेरी पहचान मस बताना मैं केके नगर कुरियर ओफिस के बाहर आपका इंतिजार कर रहा आप आई है एक मिट्सर यह खोनी का ही फोन है सर वह हमारे ओफिस के बाहर खड़ा है कि जितना पैसा चाहिए मैं दे दूँगा तो महारे ओफिस के आज़ा बाहर हाँ सर उसे वही रुकने के लिए खाओ ठीक है चीक है सर आप उहें पर मेरा इंजार किजिए मैं 15 मिनट मे सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो जल्दी कमान पास्ट पास्ट कौन बात कर रहा है सर नमस्कार कुरियर आफिस से मैं गड़ेश बात कर रहा हूं बोलिए सर हमारा अदमी राजाराम आपके साथ है ना हाँ हमारे साथ है बोलिए क्या बात है सर बात यह है कि कमिशनर के आफिस से फोन करके राजाराम का सेल नंबर मांग रहे थे इसलिए मैंने आपको फोन किया तो नाजार आमका नंबर हमारे ओफिस से मंगा, किस नंबर से फोन आया था? मैं एक पुलिस ओफिसर बोल रहा हूँ, आपका फोन किसने यूज किया था? वेन? आदे खंटे पहले, या या, वन सेल्समें यूज माई फोन, सेल्समें? अपको से पहचान थे है, वो रहा हूँ, क्या का मैं? तुने फोन किया था? ने, मैंने ने किया था आभ बताये व कहा है, कौन वो हो, वो अभी यहां नहीं है, आप कौई नेपाली सेल्समेन नहीं है, मिरे यह यहा यह यह की नेपाली है? यह उसे जानता है सर। ए, तू जानता है उसे? मैंने उसे अभी जाते हुए देखा, पूछा तो कहने लगा कुछ काम है, इसलिए चला गया। निकल गया, फिर हाथ से निकल गया। Special control room कॉली? मैंने उसे अभी जाते हुए देखा है। वो एक नेपाली है, अलर्ट और पेटोल से दिया, ओवर। मनी शर्मा, 28, 1970 शिट, उसने कमने DTS वाट दी सर। उसके बारे में हमें जितने भी जानकारे मिले हैं, सब गलत मिली है। क्या उसकी एक स्टांप साइज फोटो भी नहीं मिली किसी को। कमिंग। आरे हूँ। सोरी प्रिया, बाइक से गुजर रहा था, अचानक पारिश होने लगी। छुपने के लिए जगह देखा तो तुम्हारा घर दिखा। ऐसे लिए। इसे लिए। इसे लिए। इसे लिए। प्रिया, तुम्हारा फेबरेट इंस्टेंट कॉफी। इसे लिए। इसे लिए। इसे लिए। इससीणा धुम्हारा इसे लिए। इसे लिए। इसे लिए। प्रिया कोफी लिया है किया थेंक्स प्रिया प्रिया थोड़ा साथ दोगी मेरा मतलब कॉफी पीने में आप इसी वक्त यहां से चले जाएए यहां बारिश भी रुख गई प्रिया आपके माता पिता ने आपको दुबारा डिस्टरफ तो नहीं किया नहीं प्रिया आपको कुछ भी मदद चाहिए मुझसे कहिएगा यह पूरा एरिया मेरे अंदर में है मेरे खिलाफ यहां कुछ भी नहीं हो सकता पावर है पुलीस की पावर मैं कुछ भी कर सकता हूँ कुछ लोगों की कॉफी में अलगी आनन्द है सेम मिल्क सेम शुकर सेम कॉफी प्रिया टेक क्यार बाए प्रिया चलो जल्दी करो प्रिया वरना बहुत देर हो जाएगी बस एक मिनिट कार्थे दस मिनिट में होटल पहुँचना है प्रिया सब हमारा इंतिजार कर रहे होंगे इंतिजार करवाना अच्छी बात नहीं है प्रिया हुँ प्रिया हुँ हुँ कार्देक आपके एमटी घर से निकल चुके है अब तुम लेट कर रहे हो कार्देक वहां पार्टी में सब हमारा इंतिजार कर रहे हैं और इंतिजार करवाना अच्छी बात नहीं कार्देक वहां पहुचने में देर हो जाएगी बात में कार्देक बुचने में इंति प्र। आर्टी धुकने मस्ता है करे तो इस्क्यूज मी इस ओके अरे कहां भे तू हां मैं यहां पर पहुंच गया हूँ हाई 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 बड़ी हाई बड़ी आम फाइन बाइद बेशी इस प्रिया ए तू इसको केसे जनते हैं लब मैरेज पैरेंट्स की प्राब्लम मैं नहीं सल्फ की थी एक मिनिट्ट हाई हलो हाँ आगे हाँ पास में पास में ही मेरे कार्थिक डिस्को में है कार्थिक तुम इनको पहले से जानते हो अलो कार्थिक चलो अभी डिनर को और करते हैं कार्थिक चलो ना चलते हैं तब्यत कुछ ठीक नहीं लग रहे हैं एनी प्राब्लम ने नी कुछ नहीं सर अक्चिली सर मेरे सिर में दर्थ है आइम नाट फिलिंग वैल क्या हुआ तुमने ठीक से कुछ खाया भी नहीं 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 सर ऐसी कोई बात नहीं सर सर फ्यू डोंट माइड हम जा सकते हैं यह अचानक क्यो जा रहे हो नहीं नहीं साधी हुई है इसलिए जल्दी जाना चाहते हैं चुप करो या तुम भी कार्तिक प्लीज चल्दी चलो ना आम नाट फिलिंग वैल सॉरी सर चलता हूँ कोई बात नहीं करियो जब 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 उस इंस्पेक्टर ने दूसरी बार प्रिया के साथ बत्तमीजी की तो प्रिया डर गई कार्तिक मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है कार्तिक प्लीज तुम अपनी कंपनी बदल दो प्रिया चाती थी कि आगे से ऐसा कभी ना हो कंपनी बदलने से क्या होगा अगर एक बार फिर से मेरे साथ ऐसा हुआ तो मैं सच में आत्मात्या कहिल लूँगी अगर तभी मैं कुछ कहता तो प्रिया टेंशन में आ जाती कुछ भी कर सकती थी इसलिए मैं चुप रहा मैंने कुछ भी नहीं कहा येलो चाबियां हाँ सेड़ी मेरे पास ही है ओके बाई तुम वापस कब आओगे बस दस मिनिट मुझे पहुँटा लग रहा है तुम जाओ मैं आभी आता हूँ ठीक है हाँ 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 चिल गौजे तेरी वज़ा से मेरी प्रीया हमेशा टेंशन में रहती है मुझे भी तकलीफ हो रही है अगली बार तुन्हें ऐसी घिनोनी हरकत की ना तो मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं काटके फेग दूगा तू तो एक बात जानता है सूपरवाइजर शानता राम कैशिर मनी राम वाच्मन सदाशिव सब हमारी तरफ आ गए है तू बहुत ही बेचारा है जिसके लिए तूने छे महने तक मेहनत की हमने उसे छे घंटे में खतम कर दिया एक बार कहनी के जरुवत है एलकेजी में पढ़ने वाली तेरी बेटी को खतम कर देंगे डर के मारे तेरा पजामा गिला हो गया ना कैशिर मनी राम पैसा देखते ही बदल गया पूरी तरह से बदल गया हुंडी वे पैसे डालने से भगवान भी वर देते हैं बस एक तीली से तेरे सारे गवाह जलके राक हो गये तेरी अंतरात्मा की आवाज कौन सुनने वाला है हैं अभी अंतरात्मा की बात सुनने वाले बहुत सारे लोग हैं दो दिन बाद तुम्हारी समझ में आ जाएगा स्थास स्थास ये बैंगन का सामभर था अच्छी तरह खाली है ना को जब मैं कोई सवाल पूर्षता हूं तो उसका जवाब दिया करो पहले भी कहा था मैंने कि यह जोट बोल रहे हैं उन्होंने खुद कुछी नहीं की रहे तुझे कैसे पता है नहीं चेलर ने मारा है चोड़नों मुझे उन्हें तुम लोगर दो भारा है मरो इसे मरो बाद चल्बी आईए तुझे अवाज उठाता है तुझे पता है तेरी हट्टी पत्री तोड़ दूगा ज्यादा आवास किया ना तो जुवान काटका ठेक दूगा जुपचा पैठा रहा है ज्यादा दिमाग चलाया ना तो ऐसी हालत करूँगा कि तौप तौप के मरेगा समझ्या ना याद रखना कि मुझे एक शबने निकलना चाहिए तुम लोग अने वारा हाँ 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 कि अंको कुष्ण ने ने कुष्ण ने कुष्ण है अभी आया अलो गोथां बोल रहां तो सार मैं वही बोल रहा हूं जिसकी आपको तलाविश्ट सर यह तो वही होटल ओनर है हाँ सही कहाई यह वही है फोरण इंसे फोन पर कांटेट करो घची कुल टाउन बटा आ रहा हूं आ रहा हूं आ रहा हूं इया बढ़ाएं रखने नहीं रहा है गोथा बढ़ाएं आ रहा हूं टाउन ब्ढ़्स अ अ परिसना यह आ बढ़ाएं अट अब बता हावी, वे रुड़ को, महा हुआ तुम बेहोश हो गये हो, सासों के साथ पानी अंदर चला जाएगा और तुम हरे फेपड़े काम करना बंद कर देंगे और तुम मर जाओगे अब बता है झाल झाल अब झाल जाल झाले कर देंगे सर ये हमारी खुशक्रिसमत ही है कि एक वर्ड वाचर ने लेक के दूसरी तरफ चिडियों को देखने के लिए कैमरा लगा रखा था वो कैमरा और टेप इस समय हमारे आफिस में ही है उस टेप को चेक करने से हमें कुछ सुराग मिल सकते हैं सर पास ले जाओ, और थोड़ा, रोखो, रॉको, राइट राइट, राइट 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 अप देखो ये वह आदमी है क्या जी हाँ से इस मी प्रिया कातिक्स वाइफ क्या बात है सर कातिक अभी तक घर नहीं आया तुम दुनों ते के साथ गये थे क्या हो गया उनका फोन स्विच ओफ आ रहा है उनके सभी दोस्तों को भी फोन कर लिया लेकिन सब लोग कह रहे होने कुछ नहीं पता मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे बहुत डर लग रहा है सर प्लीज सर मेरी मदद कीजे डरों मत घबरों मत मैं देखता हूँ क्या कहा उन्होंने वहां भी नहीं आये एक मिनिट कोई बेल बजा रहा शायद कार्थे की होगा कार्थी का कुछ मता चला नहीं कार्थी केमडी ने मुझे फोन किया था इसलिए आया हूँ प्रिया अंदर का ये लोग खोलो मुझे अंदर आने दो आर ये शियोर तुम दोनों के बीच कोई प्राब्लम तु नहीं है मैं कितनी बार कहूं कि हम दोनों के बीच कोई प्राब्लम नहीं है प्रिया एक और बत उस दिन तुम्हेरे मात्य पिता ने कहा था कार्थी का किसी लड़की के साथ स्टोप इट मैं कार्टी को खुद ही ढून लूगी पहले आप यहां से जाएए प्लीज हेलो आप इसे वक्त यहां से बाहर जाएए अगर आप नहीं गए ना नहीं गया तो वो पुलीस को बुलाओगी अगर घर पर कोई महवान आये तो पहले कॉफी पिलाते हैं जा इंस्टेंट कॉफी नहीं प्रिया मैं तुम्हारी हेल्प करने आया हूँ सर पे चोट गले पर खरोज तुम जानना नहीं चाहोगी किसने ऐसा किया ये तो ये तो कार्टी का मोबाइल है ये आपके पास कैसे आया मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ पज़े बताईए कि आपने कार्टी की साथ क्या किया येस इतनी देर से कार्टी का फोन बन था ना प्लीज बताईए कार्टी का आ है ये फोन उठाने में इतनी देरी क्यों क्यों नशे में हो बदन में बहुत दर्द हो रहा है बाहर कोई है क्या हाँ ना पिछले महिने तुझे जो भेजी थी उसके फिल्म बनाई होती तो सब देख सकते थे ये चुपकर कोई है क्या हाँ है ना मेरे पास गोरी चमड़ी है कल ही अंदर आई है दो दिन के लिए रिमान में आई है कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगी न लेके आजाए ठीक है ठीक है एए चलो उठ उठ कहा लए उठ चलो सर्वासा खोड़ा सर्वासा खोड़ा बढले ध्रीज करीज का सर्वा का कि दलेफे हाँ कि दो खाँ चुः को को हुआ हुआ हुआ! मैं9 नहां हुआ हुआ है वगण समय Χािघा एक बात अच्छी तरह सुन लो, ये कोई साधारन मौत नहीं है, उसकी हत्या की गई है तुम जो भी चानती हो बिना डरे हमें बताओ, किसने मारा पता नहीं, बताने से डरते हैं आपकी एक छोटी सी सूजना भी, खूनी को पकड़ने में हमारी बहुत मदद कर सकती है, बोल ये क्या बता सकती है मैं कुछ नहीं जानता हूं सर, मुझे काम पर आते एक महना ही हुआ है सॉरी सर, मैं आपको सब कुछ साब साब बता देता हूं, लेकिन किसी को पता नहीं चलना चाहिए नहीं पता चलेगा, जल्दी बताओ सर, वो लेडीज के मामले में बहुत कमजोर थे, यहां काम पर जितनी भी ओरते आती थी, सब के साथ गलत करते थे यहां चुना, वहां चुना, उपर से डबल मीनिंग में बात करना कुछ मान जाती थी और कुछ एड़्जस कर लेती थी, और जिनके साथ जबरजस्ती होती थी, वो शर्म के कारण बाहर भी बोल नहीं पाती थी, सर अच्छानक एक दिन हमारे होटल में एक आदमी आया, और उसने सबसे पूछताच की, हमारे होटल में आउरतों के खिलाफ होने वाले बातों की बारे में पूछताच करके, उन्होंने वादा किया, कि वो कानूनी तोर पर हमारे मालिक को सज़ा दिलवाएगा उसकी बाद पर विश्वास करके मैंने उसे सच्चाए बतानी चाही लेकिन मुझे उपर से धंकी नहीं ली जिन्होंने शिकायत की है उन्हें डराया गया है और उनके साथ मार पीट की गई है उसके बाद क्या हुआ है पता नहीं हो इधर नहीं आया कभी ओके वो आदमी कौन है उसके बारे में कुछ पता सकते आप उस आदमी का नाम पता कुछ नहीं पता लेकिन वो एक नेपाली था मैडम आप जिसकी बात कर रहे हैं कहीं वो यही तो ने नहीं नहीं सर मैं जिस नेपाली की बात कर रहा हूं सर उसकी ओम्र पचास पचपन की होगी सर यह क्या सर एक नया नेपाली कहां से पैदा हो गया सेक्स टॉट्चर इस मर्डर का कारण हो सकता है सर अगर इस मर्डर का कारण सेक्स है तो इंजिनियर और प्रोफेसर के मर्डर का कारण भी सेक्स होना चाहिए है ना इंजिनियर के मर्डर में प्रोफेसर के मर्डर में इन द मेरे बहुत की उम्र का था रास्किल सोने के लिए पुझे यू नो अगर मैंने वुना किया थो हलो हाँ बोलो अभी अभी रिबोर्ट मिली है सर साफ्टेयर इंजिनियर की मौत में एक लड़की का संबन्द नामे कस्तूरी वो जिस कंपनी में टीम लीडर था वो लड़की भी वही काम करती थी मेरी एकलोती बेटी थी सर उसने बहुत पढ़ाई की थी इसलेग अच्छी कंपनी में नाकरी मिल गए लेकिन उस कंपनी के मैनेजर ने मेरी बेटी को बहुत परेशान किया सर बेचारी मेरी बेटी पदा रहे क्या सोचा उसने वही पर उसने गॉसलेट डाल कर आहं लगा अमारे इलागे के गुंडे से हमें धंकी मिली कि अगर कुछ भी बता देंगे तो जमादेंगे हमें इसलिए हमने जूट बोल दिया सर कि मेरी बेटी ने पेट के दर्द की कारण आद मत्या कर ली सर हम गरीब लोग हैं हम अपना मूँ कैसे खोल सकते हैं सर हम कुछ भी बोल जानकारी दी गए थी कि वो कौन है वो किसले जिल गया था गुट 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 वेरी गुट तुम उसे लेकर तो नहीं तो आफिस में आजाओ हाँ ev죠 ब्रीक Lock वो को दो एहाल हो ओगा मो कभी मेरे मेरी को सुखी नहीं ओपदिया खुट वोग्वार वो इनसान नहीं है कि यह पहले के लिए जरा सुनो सर्थ मुझे लगता है यह लोग कार्थी के उपर इल्जाम लगा रहें सर उस दिन प्रिया ने फोन करके कहा था कि कार्थी का कुछ अता पता नहीं है मैंने भी अपने दोसे इंस्पेक्टर को भेज कर पता लगाने लिए कहा था उसका दो रा लेकिन उसका कोन स्वीच ओफ आ रहा है इतना कुछ होगे लेकि मुझ कहा है क्या करें पता नहीं हुआप अप्र नहीं हुआप आ रहा हुआप आ नहीं हुआप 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 सक्यूरी हुआप हुआप पाद़ दालो पाद़ दालो इसके उपर अरे दो दिन से गाड़ी यही खड़ी है यह उसी में था क्या कहा था तेरी पत्नी मेरी वजह से टिंशन में रहती है तेरी पत्नी के पास जा रहा हूँ तु रोक सकता है तु रोक लें सर ये गोवी मेकाली एक नेपाली है वो एक समास सेवी है फॉर एक्जामपल मेगा पाटकर की तरह जो परियावरन के लिए लड़ा करती हैं मेरे ख्याल से ये नेपाली जेल में ही मरा होगा सर इस आटिकल के हिसाब से तो… ये ठीक नहीं ज़र, सर ये आटिकर पहले भी आ चुका है, इसके बारे में बहुत भैस हुई थी, इसलिए हमारे जेलर ने इसके बारे में इंक्वारी भी कराई थी, बाद में पता चला कि ये हत्या नहीं, आत्महत्या थी और ये पुराने जेलर अप कहा है? Now he's no more क्या हुआ उन्हें? उस दिन उन्होंने थोड़ी ज़्यादा पी रखी थी, और इस हालत में राउंड्स में गए थे, उस दिन बरसाद भी हो रही थी, पैर फिसल कर गटर में गिर गए, और वही पर उन्होंने अपने प्नार त्याग दिये जिस सेल में नेपाली को रखा गया था, उसके भगल में एक और कैदी था, दोनों को एक ही सेल में रखकर, दोनों पर नज़र रखने के लिए जेलर साब ने कहा था मैं उस कैदी से मिलना चाहता हूँ सर, वो रिहाओ कर चला गया सर पूरी डिटेल कलेक्ट करो जेल में हुए एक नेपाली के साथ थन्याय का, बाहर दूसरा नेपाली बदला ले रहा है सर इनका ये कहना बिल्कुल सही है सर, लेकिन उन दोनों के बीच क्या संबंध है सिर्फ इतना ही नी, हम ये कैसा कह सकते कि वो नेपाली अकेला ही काम कर रहा है क्योंकि उस दुकान में काम करने वाले नेपाली, जो कि आम लोगों को परिशान करता है उनके बारे में जानकारी हासिल करके, जेल में कैद उस नेपाली की काफी हद तक मदद कर रहा है अब जो भी कह रहे हैं वो इक अनुमान है लेकिन नेपाली के साथ सेल में कार्थिक था हो सकता है कि नेपाली ने कार्थिक को हत्यारे के बारे में कुछ बताया हो कार्थिक से तुरंट पुष्टाश करनी होगे रिंग जा रही है सर हलो हलो, इस इट मिस्टर कार्थिक? येस हलो मिस्टर कार्थिक, वी एर प्रम S.I.T. आप कमिशनर ओफिस तक आ सकते हैं? क्या बात हैं, बता सकते हैं? एक केस के सिलसले में S.P. आपसे मिलना चाहते हैं सॉरी, मैं भी नहीं आ सकता, मैं पुना में हूँ तो कल सुबा आ सकते हैं ठीक है कल रात नो बजे, मेरे गेस्टाउस पर आ जाना मेरे जनम दिन पर आय थी न, वही गेस्टाउस अगर नो बज कर एक मिनट पर भी आई तो तुम्हारी फोटो यहां इस वेबसाइट पर अपने आप अपलोड हो जाएंगी ऐसा प्रोग्राम रखा है ये क्या कह रहे हो तुम? एक और फोटो? ये सर, इस बार उसने इमेल से फोटो भीजा है इस बार फोटो के साथ कुछ क्लोज भी दिये हैं सर मैथेमेटिक्स बिल्डिंग, वंडर्फुल टाइम एक मिनिट आरेक्स ये आरेक्स का मतलब क्या होता है? नो आइडिया सर ये सब डॉक्टरों के प्रिस्क्रिप्शन को मोल कर रखते हैं और यहाँ पर ये एक पैट पर लगा हुआ है इस कॉम्प्लेक्स के टेरस से देखने पर उसका एरियल व्यू प्लस की तरह दिखता है सर अरिथमेटिक प्लस जैसा ये मैथेमेटिकल साइन है सर स्कूज मी सर सर अगा हम मेंशन करें कि बंड़फूल बिल्डिंग शब में पहले शब को टाइप की रूप में तो मर्टर का टाइम साथ बजी का हो सकता है सर वो डॉक्टर ही है डॉक्टर रवी प्रसाद लेडिंग होट स्प्लस लिस्ट होट लाइन होस्पिटल का चेर्मेन डॉक्टर का एड्रेस मोबाइल नमबर इमेल आईडी अलो डॉक्टर रवी प्रसाद येस सर इस इस गौतम स्पिकिंग ये तल में सर कहा है आप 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 है पोलिस पूलिस ने मुझे तेरे बारे में पहरता ग्याता भूआ अटे डॉक्टर रवी प्रसाद ओ माई गॉड वो आया था मुझे मारने के लिए लिफ्ट में चलो जल्दी जल्दी कम ओन जो यहीं कहीं होगा वो किसी दुकान में होना चाहिए जल्दी जाकर ढूलो उसे एक भी दुकान जूटने नहीं चाहिए कम ओन स्टाइब लोग के दाईए कब एलेग को अराम से जल्दी जल्दी गोग गोग कि अ कि कर देएक कर देए और यह था करूछ है ऐस पादप्सक्राइए खाला कर देसे इस्कूजी इसरह बादर जाए है कमाउन गाईज कमाउन चलिए आगे बढ़िए चलिए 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 आगे अलो मैडम अंदर कौन है बाहर आने के लिए कहिए एक प्रेट रूकिये मैडम बोलती हूँ अरे बाहर आ या रिस्पॉंस नहीं दे रहा है हाँ बोलियो सर जल्दी नीचे आजाओ इंक्व हूँ आगे बढ़िए बोल्दी चलिए एंक्राइज को कि स्वाँ आपे जए भूकिये आपे बाहर आ बोल्यच वैशोष नहीं मैडम अंदर के लिए चलिए याँभी चलिए रहाँ अरवष बोल्दी आपे लिएको याँ इंक्वाश का कहिए शहीं इंक्रावी कर दो बने करो साथ छलो छलो लाइन पर लाइन के बां? when I have total कि यह कैसे हो सकता है दूसरी बार हम लोग चूप करें कि सर मुझे जाना है मुझे बहुत काम है सब आपको जाने नहीं दे सकते दॉक्टर समझने की कोशिश कीजिए को अबने शेटार चलो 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 अटो यूर वेस्टिंग माँ टाइम मेरी मार से वो शहरी छोड़कर भाग गया होगा सर नो नो यूर रॉंग वो भागने वालों में से नहीं है पीछा करने वालों में से वो आपको ढूरता वज़ जरूर आएगा सर आपने किसी कार्ति को बुलाया था वो आए हैं मैंने भी बुलाया था उसे बैठने के लिए को ये सर आमा डॉक्टर आप मुझे ठीक से हंडल नहीं कर रहे हैं मुझे अपने लायर से बात करनी होगी वो नेपाली एक सीरियल किलर है अब तक वो तीन खून कर चुका है उन तीनों ने लेडिस को सेक्स टॉर्चर किया था अब उसने आप पर हमला किया है इसी एक बात के संदे पर मैं आपको अंदर कर सकता हूँ समझे मैं कॉपरेट करता हूँ लेकिन मुझे जल्दी भीज दीजिए कैना स्मोक प्लीज थैंक यू थैंक यू देखो स्टेफी मुझे बस तुमसे प्यार की उमीद है तू चाहे मुझे हस कर प्यार कर या फिर रो कर प्यार कर मुझे उससे कोई मतलब नहीं नो प्रॉब्लम लेकिन मुझे तू चाहिए हलो मिस्टर आप कार्थिक है ना जी सर यहां क्या कर रहा है मैं पानी पीने के लिए पानी पीने एक बाद अंदर आईए आप तो सुभा आने वाले थे ना जी सर मैं पूला से अभी अभी आया जब आप जेल में थे तब आपके पास एक सेल के एक नेपाली ने आत्मात्या कर ली थि याद है वो खुध खुशी थी क्या उसने आत्मत्या के थी ऐसा ही कहा गया था आपने उनसे बात की थी क्या नहीं सर लेकिन आप दुने एक ही सेल में थे मैंने सुना है थोड़ी दिर के लिए एक ही सेल में डाला था सर तब भी बात नहीं की थी नहीं सर उनको मेरी भाश्या समझ में नहीं आती थी और नहीं मु इसी के लीरी पिज वोन में और रउन का रच्तक पैसा थ्म स्बांच सॉर दिए कत से इस नैंख प्ले गहा है अजया बई। 4673 आपकी गाड़ी है ना या आपकी गाड़ी के वज़े से पार्किंग में प्रॉब्लम हो गई है ओ आम सॉरी हाटा लेता हूं बेकल प्रॉब्लम है वीडियो में कार्थिक है सर गार्थिक है लेकिन हमारी पूष्टाच में तो वह कह रहा था कि पुनेस आया है फिर वह इन और्बिट में कैसे हो सकता है इस Excuse me sir Sir हमने jail से जो जानकारी प्राप्त की है उसके अनुसार उस नेपाली को हिंदी पाढ़नी भी आती थी लेकिन कार्टिक कह रहे हैं कि उसको हिंदी नहीं आती थी वो जूट बोला है ये जरूर कुछ जानता है Oh God, जरूर कुछ कर पढ़े जरूर कार्टिक भी नहीं है Damn it, what the hell is going here Come on doctor, pick up the phone Hello, hello Doctor, आप ठीक है न? Doctor के साथ all wrong होने वाला है उसे all right पूछ के कोई फार नहीं होगा कर्टिक, कर्टिक देखो, phone मत कटना हैं, हम तुमारे बारे में सब जानगे सुनो हमारी बाद, एक के बाद एक तुम गल्दिया करते जा रहे हो हमारी बाद सुनो, देखो कार्टिक समझने की कोशिश करो सुनो, की सब करना बंद करो डॉक्तर को हमारे हवाले कर दो, उसे हम सजा दिलाएंगे यकिन करो हमारा मोबाई टावर से पता लगाने की कोशिश करो कार्टिक, अगर आज रात को इसे सजा देंगे तो ही मैं इसे लाओंगा कार्टिक, अगर कल सुछ से पहले इसे सजा नहीं दी तो ये नर्स की सिंदगी बरबाद करके चला जाएगा मुझे अच्छी तरह पता है, तुम क्या कर सकते हो तुम्हारी ओफिस में, तुम्हारी ही कस्टडी में, उस नर्स के साथ ये प्रोग्राम फिक्स कर रहा है मुझे अच्छी तरह पता है, तुम क्या कर सकते हो पहले केस डिटेल्स चाहिए, उसके बाद एफायार लिख होगे, रात है बोलोगे, है ना शनिवार रवीवार बोलोगे, जब मंडे को केस के बारी आएगी, तब ये नहीं आया है, वो नहीं आया है, कहके केस टाल दोगे है ना अगर आदालत में केस चला भी तो तारी के तारी की तारी के लेकर वो बहार आपकर अपनी ताकत का इस्तमाल करके कितनी ही लड़कियों की जिल्दगी बगबाद करता रहेगा, उन्हे तबह करेगा! क्या तुम्हरा कानूनी से सजा दे सकता है? नहीं दे सकता! जल्दी करो, क्या कर रहे हो, अभी तक उसका एरिया पता नहीं चला सर, अभी GPS लिंक में आया है, अभी पता चल जागा सर एक कार्थिक, गीमी वन चास हम पूरा ख्याल रखेंगे कि आज के बाद कोई गलती रहा अब क्या, पहले जो गलती हो गई उसका क्या मेरी प्रिया ओफिसर, तुमने प्यार किया है मेरी प्रिया उसके साथ बिताया एक एक पल आज भी मेरी आखों में बसा है मेरी प्रिया को हवस का शिकार बना कर जान से मार दिया खत्म कर दिया वो भी एक पलिस वाले ने इसलिए कानून के खिलाफ जाकर हवस के शिकारियों का शिकार करने और उन्हें की सजा देने निकला था एक नेपाली लेकिन जेल में उनकी हत्या करके उसे खुदकुशी करार कर दिया पलिस वालों ने उसके साथ तो कोई अन्याई नहीं हुआ था फिर भी वो सजा दिलाना चाहता था तो मैं कैसे चुब रहता प्रिया की मौत के बाद मैं कैसे चुब रहता बताई यह आफिसर इसलिए मुझे भेस बदलना पड़ा मैने नेपाली आउतार धारण किया उस नेपाली नेजिसे यह दड़ दिलाना चाहा उन्हें सब को मैंने न्याय के अनुसार अपने न्याय के अनुसार खुण कर रहा हूँ और आगे भी खुण करता रहूंगा मेरी मालूमात के हिसाब से जेलर को मिला कर पूरे पांच उसके बाद डॉक्टर छे फिर साथ, आठ, नो, दास ऐसे ही चाते रहेंगे नहीं छोड़ूंगा देखो कार्टिक, मेरी बास तो छोड़ दो प्लीज छोड़ दो से अदालत में सालों तक चलने वाले इस केस को मैं चुटकी में खत्म कर दूँगा ये सोच कर तुम्हें खोशी होनी चाहिए, ओफिसर क्पो कर दीचे कर दोड़ कीमल दोड़ू से नहीं geographicरा ौपीर मुऑ परेखो भיגन वो मर्या सिर्व देड़ बोड़ी को गाली में चड़ाओ ओके सार थेंके सार बोड़ी कोई दिए झाल झाल सर, सो दिस केस इस क्लोज़? नहीं, अभी नहीं. लेकिन वो तो मर गया, सर. उसकी लिस्ट के बहुत सारे लोग अभी जिन्दा हैं. ये क्या कह रहें, सरा? हमें उन सब को सजा दिलानी है. कानूनी तोर पर.